नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल संस्कृत सरस्वती पर। मैं रामकुमारशास्त्री आप सभी sanskrit प्रेमी अनुरागियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। प्यारे साथियों, हम जो कुछ भी यूट्यूब चैनल के माध्यम से पढ़ रहे हैं, बार-बार आप कहते हैं कि हमें इसके नोट्स वगैरह चाहिए, ऑनलाइन व्याख्या चाहिए, टेस्ट सीरीज चाहिए, तो अब हम सबको जो भी सामग्री हम पढ़ रहे हैं उसकी online test series, online test series की व्याख्यात्मक वीडियो, साथ ही पीडीएफ नोट्स, ई नोट्स और ई बुक, प्रिंटेड नोट्स, ये सारी सामग्री यदि आप चाहते हैं तो आप Sanskrit Saraswati app mobile play store पर जाकर download करें, इंस्टॉल करें और पढ़ें। विस्तार पूर्वक से जो सामग्री आप यहाँ पढ़ रहे हैं उसकी सारी की सारी प्रिंटेड ई बुक, ई नोट्स और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज। आज का वीडियो हम देखते हैं। वीडियो के अंत में आप मुझे जरूर बताइएगा आज का वीडियो कैसा लगा। कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट्स करके जो लिखते हैं उससे मुझे और ऊर्जा मिलेगी और अब बेहतर हम आगे सीखते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए क्लास प्रारंभ करते हैं।
शुक्लां ब्रह्मविचारिसारि परिमाम् आद्यां जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदां जाड्यान्धकारपहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां बुद्धिप्रदां शारदां।
संस्कृत भाषा शिक्षण विधि में संस्कृत भाषा शिक्षण के बाद में अगला अपना शब्द आता है, उसका नाम है विधि। एक अध्यापक अपने पाठ्य वस्तु को भली भांति प्रस्तुत करता है, उसी को हम कहते हैं विधि। पूछे कि साहब विधि का मतलब क्या होता है, तो विधि का मतलब होता है कि शिक्षक द्वारा या शिक्षक के द्वारा छात्रों के सम्मुख विषय वस्तु को प्रस्तुत करना या प्रस्तुत करने का तरीका। क्या बोला मैंने कि पाठ्य वस्तु को या पाठ्य सामग्री को जो भी कक्षा में शिक्षक पाठ्य सामग्री छात्रों के सामने प्रस्तुत करना चाहता है, उस पाठ्य सामग्री को छात्रों के सम्मुख रखना, छात्रों के सम्मुख रखना यानी उसके सामने प्रस्तुत करना, <clears throat> सम्मुख रखना या करना विधि कहलाती है। वैसे विधि शब्द हमारे sanskrit में पुल्लिंग होता है, लेकिन आप हिंदी में क्या करते हैं, इसको स्त्रीलिंग मान लेते हैं। एक अध्यापक पढ़ाते समय अपनी पाठ्य वस्तु को, विषय सामग्री को छात्रों के सामने जिस तरीके से प्रस्तुत करता है, है ना, किसी विशेष तरीके से प्रस्तुत करना ही क्या कहलाता है, विधि कहलाता है। अब विधि क्या होती है, तो मोटे तौर पर याद रखिएगा, एक विधि होती है और विधि का एक छोटा रूप जो होता है ना, उसका नाम प्रविधि होती है। दोनों में थोड़ा फर्क भी, इन दोनों फर्कों को मैं भी आप समझाऊंगा।
क्या होती है प्रविधि और क्या होती है विधि? विधि वास्तव में क्या है? छात्रों के सामने अपनी विषय वस्तु को रखने का एक तरीका है। और ये क्या होता है? पूर्व नियोजित होता है, यानी सब कुछ पहले से ही इसका नियोजन कर लिया जाता है। किस विधि के माध्यम से मुझे आज हमारी पाठ्य सामग्री को रखना है, और ये अपरिवर्तनशील होते हैं। ऐसा नहीं कि कक्षा में जाने के बाद मन किया कि यार मैं इस विधि से नहीं, मैं तो किसी और विधि से पढ़ाऊंगा ना। किसी विशेष पाठ्य सामग्री के लिए एक विशेष विधि को ही फॉलो किया जाता है। जैसे उदाहरण के लिए मान लीजिए मैं नाम लूँ पाठ्य पुस्तक विधि। अब जिस विशेष सामग्री को आप पाठ्यपुस्तक विधि के द्वारा यानी पाठ्यपुस्तक की सहायता से पढ़ा रहे हैं, तो फिर आप पाठ्यपुस्तक विधि का सहारा लेंगे। ये पहले से आप डिसाइड करके कक्षा में जाते हैं कि आज मुझे पाठ्यपुस्तक विधि के द्वारा सिखाना है। मान लीजिए आप कोई भाषा शिक्षण करवाना चाहें, चाहे वो अंग्रेजी का हो, चाहे हिंदी का हो, चाहे संस्कृत का हो, उसके लिए जो सबसे बढ़िया विधि हम आगे भविष्य में पढ़ेंगे उसका नाम क्या पढ़ेंगे हम? प्रत्यक्ष विधि। तो ये सब क्या है, एक तरह से छात्रों के सामने विषय वस्तु प्रस्तुत करने का, सम्मुख रखने का एक तरीका है, है ना। इसको हम बोलते हैं विधि। और ये पूर्व नियोजित और अपरिवर्तनशील होती है, यानी पहले से हम इसको लेकर चलते हैं और इसमें कोई विशेष परिवर्तन एकाएक अचानक नहीं किया जा सकता, सब फिक्स होता है और एक विशेष तरीके से होता है। दूसरा, विधि का जो छोटा रूप यानी लघु जो रूप होता है, छोटा जो रूप होता है, क्योंकि विधि अपने आप में क्या होती है, पढ़ाने का एक तरीका होता है बड़े रूप में, और उसी का जो छोटा रूप होता है ना उसका नाम प्रविधि होता है। प्रविधि क्या है, उसी बात को वापस मैं दोहरा दूं, अपने शब्दों में कहूं तो काठिन्य निवारण जब विषय वस्तु को करने के बाद हम करते हैं तो काठिन्य निवारण करके, काठिन्य निवारण करके विशेष सामग्री को छात्रों के सम्मुख रखना या विशेष सामग्री को प्रस्तुत करना, विशेष सामग्री को प्रस्तुत करना, विशेष सामग्री को प्रस्तुत करना, यानी पढ़ाते समय जब आप प्रस्तुतिकरण कर देते हैं तब नए शब्द आते हैं, अलग-अलग गद्य पद्य आप पढ़ते हैं तो वहाँ अलग-अलग प्रकार से आप काठिन्य निवारण करते हैं। उसमें कई सारे विधियों का प्रयोग भी करते हैं, उद्बोधन का सहारा लेते हैं या फिर आप प्रवचन का सहारा लेते हैं या स्पष्टीकरण व्याकरण की विधि का सहारा लेते हैं। तो काठिन्य निवारण करके जब विशेष सामग्री को प्रस्तुत किया जाता है तो काठिन्य निवारण में प्रयुक्त जो छोटे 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 सामान्य और भी कार्यक्रम होते हैं उनका नाम क्या होता है, प्रविधि होता है। आखिर विधि और प्रविधि में क्या अंतर है? प्रविधि भी दोस्तों पूर्व नियोजित ही होती है। यदि आप गद्य शिक्षण में काम में कोई विधि ले रहे हैं और गद्य शिक्षण के अंतर्गत यदि आप काठिन्य निवारण कर रहे हैं तो निश्चित रूप से वहाँ पर भी कुछ विशेष प्रविधियों का आप प्रयोग करते हैं। लेकिन हाँ, ये जरूर है कि ये कक्षा कक्ष की परिस्थितियों में आप इसमें थोड़ा बहुत परिवर्तन कर सकते हैं। आपका मन हो कि नहीं मैं इस शब्द की व्युत्पत्ति नहीं बताना चाहता, मैं इस शब्द का वाक्य प्रयोग करके समझा सकता हूँ, नहीं मैं वाक्य प्रयोग नहीं करना चाहता, मैं इस शब्द में जो है प्रसंग बताना चाहता हूँ, नहीं मैं प्रसंग नहीं बताना चाहता, मैं इसका चित्र या प्रतिकृति मॉडल आदि के द्वारा बता सकता हूँ। तो ये पूर्व नियोजित तो होती हैं, पर कक्षा कक्ष की परिस्थितियों में इसमें बदलाव संभव हो सकता है। अब बड़े रूप में यदि मैं आपको समझाने का प्रयास करूँ तो पढ़ाने का एक तरीका है।
कि मैं आज प्रत्यक्ष विधि के द्वारा ही आपको कुछ सिखाने आया हूँ, लेकिन उस प्रत्यक्ष विधि में छोटे छोटे चित्रों की सहायता से, मानचित्रों की सहायता से और आगे बहुत सारी शिक्षण युक्तियों का सहारा लेता हूँ। वो आगे और अंदर जो छोटी छोटी चीज़ें मेरे पास होती हैं, छोटे छोटे कार्यक्रम में और करता हूँ, उनको ही मैं प्रविधि नाम देता हूँ। और दोस्तों इन्हीं प्रविधियों को शिक्षण की युक्तियाँ भी कहते हैं। इन्हीं प्रविधियों को शिक्षण युक्तियाँ भी कहा जाता है। इनका जो अन्य नाम है, यानी शिक्षण प्रविधियों का जो अन्य नाम है वो क्या कहोगे आप? शिक्षण युक्तियाँ। आप लोग जब गद्य या पद्य में काठिन्य निवारण करते हैं तो वहाँ आपने देखा होगा उद्बोधन विधि में चित्र दिखाना, मॉडल दिखाना या अभिनय करके दिखाना, प्रदर्शन करना, साक्षात पदार्थ दिखाना, कथा सुनाना, ये सब क्या है? ये सब वास्तव में प्रविधि ही तो है। इसी प्रकार से गद्य शिक्षण की विधियों में प्रवचन नाम की जो विधि है, ये मोटी विधि है, लेकिन इसके अंदर भी आप कितने सारे काम करते हैं, अनुवाद करते हैं, आप इसके अंदर परिभाषा बताते हैं, आप शब्दकोश की जानकारी देते हैं, टीका करते हैं। जब आप गद्य शिक्षण की विधि यानी बड़े रूप में जिसका नाम है स्पष्टीकरण विधि बोलता हूँ, पढ़ाने का एक तरीका है, उसी विधि में आगे जा करके मैं कभी व्युत्पत्ति नाम की प्रविधि का सहारा लेता हूँ, उसके अंतर्गत मैं किसी प्रसंग नाम की प्रविधि का सहारा लेता हूँ, उसी में अलग अलग प्रकार से। तो कहने का मतलब यह है कि विधि बड़ा रूप होती है, इसके द्वारा पढ़ाया जाता है, एक तरीका है पढ़ाने का, लेकिन इस विधि के अंतर्गत ही बहुत छोटे छोटे कार्यक्रम और भी किए जाते हैं जिसका नाम प्रविधि। ये पूर्व नियोजित, ये भी पूर्व नियोजित, ये पहले से फिक्स होती है और इसमें कोई बदलाव नहीं होता है, अपने तरीके से ही लागू होती है, लेकिन इनमें आगे जाकर आप एक तरीके से नहीं बल्कि दूसरा तरीका भी काम में ले सकते हैं। इसलिए नियोजित तो होती हैं पूर्व में, लेकिन ये परिवर्तनशीला होती है, परिवर्तन किया जा सकता है और इन्हीं का दूसरा नाम शिक्षण की युक्तियां भी होता है। तो दोस्तों विधि क्या है? शिक्षण सामग्री को सामने रखने का, प्रस्तुत करने का एक तरीका है। मैं अब आपको लेकर चलता हूँ शिक्षण विधि की ओर, क्योंकि पढ़ना तो हमें यही है ना। हालांकि हम पढ़ना तो ये चाहते हैं कि संस्कृत भाषा के लिए कौन कौन सी शिक्षण विधियाँ काम में लेते हैं। अब आपने शिक्षण को पढ़ लिया है तो निश्चित रूप से इस बात को आप समझ जाएंगे कि हमने पहले क्या पढ़े हैं, शिक्षण। शिक्षण के बाद हमने ये भी पढ़ लिया कि शिक्षण के साथ कुछ तरीके हैं शिक्षण के, जिनके माध्यम से शिक्षण कार्य करवाया जाता है, और उन दो शब्दों के योग से एक नया शब्द आपका बनता है जिसका नाम क्या होता है, शिक्षण विधि। यानी शिक्षण कार्य की जो विधियां हैं उन्हीं का नाम हम क्या पढ़ेंगे, शिक्षण विधियां पढ़ेंगे। दोस्तों शिक्षण विधियों का आविष्कार आज से नहीं बल्कि आज से भी बहुत साल पहले से लेकर के कई सारे शिक्षाविद यानी शिक्षा शास्त्री शिक्षण के क्षेत्र में काम और अनुसंधान करने वाले और साथ में कई सारे मनोवैज्ञानिक जिनका बहुत बड़ा योगदान है। सबसे पहले आप जब आगे शिक्षण विधि को पढ़ते हैं कि इनका विकास कब से हुआ, कब से शिक्षण विधियाँ हमारे सामने आई, कौन कौन से लोगों ने शिक्षण विधि में काम किया है, तो एक बहुत लंबी परंपरा रही है। कामेनियस से लेकर के आप पढ़ेंगे, फ्रोबेल से लेकर के आप पढ़ेंगे, रूसो, प्लेटो, उन जमाने से भी शिक्षण की कई सारी चीज, छोटी छोटी चीज़ें आपके सामने रखी गई थी जिनकी चर्चा मैं आपको लेकर करता हूँ। आधुनिक शिक्षण शास्त्र का जो विकास माना जाता है, यानी जिस रूप में आज वर्तमान में आधुनिक शिक्षण शास्त्र को आप देखते हैं, उस आधुनिक शिक्षण शास्त्र का जो विकास माना जाता है, उत्पत्ति मानी जाती है, वो मानी जाती है आपके एक महान ग्रंथ जिसका नाम है ग्रेट डायलेक्टिक।
ग्रेट डाइडेक्टिक। और इस ग्रेट डायडेक्टिक नाम का जो ग्रंथ है, इसका लेखक जो है उसका नाम है द ग्रेट डायडेक्टिक लेखक का नाम है जॉन इमाम जॉन इमाम कामेनियस कामनी कामेनियस। पर ये ग्रंथ का नाम क्या है? तो ग्रंथ का नाम है ग्रेट डायडेक्टिक और इसके लेखक का नाम कौन है? जॉन इमाम कामेनियस, है ना। धीरे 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 समय बढ़ता गया और एक और आपके शिक्षा शास्त्री है जिसका नाम क्या था? वेस्ले। वेस्ले ने भी अपने शिक्षण संबंधी जो भी विचार थे, है ना, वो भी एक पुस्तक का सहारा लेकर उन्होंने प्रस्तुत किया और उस पुस्तक का जो नाम रखा उन्होंने, उसका नाम था मेथड्स एंड टेक्निक। क्या नाम दिया उन्होंने? अंग्रेजी में लिखी तो अंग्रेजी भाषा में इसका नाम है कि मेथड्स एंड टेक्निक, टेक्निक्स, ठीक है। उसके बाद में धीरे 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 आज जिस रूप में शिक्षण शास्त्र को आप देखते हैं, आधुनिक शिक्षण विधियों का जो जन्म और विकास माना जाता है, आज वर्तमान में जिस रूप में आप शिक्षण विधियां देखते हैं, उन सभी शिक्षण विधियों का जो जन्म हुआ या यूँ मान लीजिए कि इनका जो विकास हुआ, आधुनिक शिक्षण विधियों का जन्म या यूँ मान लीजिए जो विकास, दोनों ही एक ही बात है, वो माना जाता है रूसो के प्रयासों से। रूसो ने शिक्षण से संबंधित कई सारे प्रयास किए हैं और उन्हीं के प्रयासों का परिणाम प्रतिफल है, है ना, रूसो के प्रयासों से। कई सारी चीज़ों में बहुत सारे डेफिनेशन आप जब पढ़ेंगे तो बहुत सारे डेफिनेशन, शिक्षण विधि की डेफिनेशन भी आप रूसो की भी पढ़ाऊंगा मैं आपको, तो बहुत सारे कार्य रूसो ने शिक्षण के विधियों के क्षेत्र में किया है। आप एक मनोवैज्ञानिक और शिक्षा शास्त्री दोनों ही रूप में जाने वाले व्यक्ति का नाम, जिसका नाम पेस्टोलॉजी आपने सुना होगा, क्या नाम था उस बंदे का? पेस्टोलॉजी। पेस्टोलॉजी ने अपना पूरा का पूरा जीवन ही शिक्षण विधि के क्षेत्र में कार्य करने के लिए लगा दिया, है ना। पेस्टोलॉजी एक ऐसा शिक्षा शास्त्री हुआ, मनोवैज्ञानिक हुआ, जिसने अपना संपूर्ण जीवन ही शिक्षण विधियों के विकास के लिए लगा दिया। पूरा का पूरा जन्म जीवन जो है इन्होंने शिक्षण विधि या शिक्षा शास्त्र के लिए समर्पित कर दिया। और इसी का परिणाम है कि इसके दो महान शिष्य, जिनका क्रमशः नाम आपने जरूर सुना होगा, एक महान शिष्य हुआ जिसका नाम क्या था? फ्रोबेल, और एक और महान शिष्य हुआ था जिसका नाम आप पढ़ते हैं हर्बर्ट। पढ़े हो ना? एक का नाम तो क्या है? फ्रोबेल है, और एक का नाम क्या है? हर्बर्ट है। दोनों ही मशहूर हुए और दोनों ने ही दो विधियों का नाम दिया था। इसमें एक का नाम आप पढ़े होंगे किंडरगार्टन, है ना, बालोद्यान के नाम से आपने एक विधि पढ़ी होगी जो अपने आप में बहुत नर्सरी शिक्षा एजुकेशन का जन्म माना जाता है। तो एक तो किंडरगार्टन विधि दी, और हर्बर्ट जिसका तो आपने बहुत प्रसिद्ध है, इसको नाम सुना ही होगा, पाठ्य योजना निर्माण का आधार पंचपदी योजना।
है ना। हर्बर्ट की योजना को नाम ही क्या दिया इसने? पंचपदी योजना। तो पेस्टालॉजी ने अपना पूरा जीवन शिक्षण शास्त्र या शिक्षण विधियों के लिए काम करने में लगा दिया और परिणाम स्वरूप बहुत सारे शिष्य हुए, लेकिन उनमें दो प्रसिद्ध ख्याति प्राप्त शिष्य, जिनमें एक का नाम फ्रोबेल था और एक का नाम हर्बर्ट था। फ्रोबेल ने ही किंडरगार्टन पद्धति दी और जो हर्बर्ट हुए उन्होंने पंचपदी नाम से एक शिक्षण विधि दी है। तो शिक्षा शास्त्र का विशेष रूप से जो आप पढ़ते हो ना, वो यहाँ से यात्रा प्रारंभ होती है। आधुनिक शिक्षण का विकास द ग्रेट डायडेक्टिक नाम का एक ग्रंथ है, ये एक पुस्तक का नाम है और जिसके लेखक का नाम जॉन इमाम कमेनियस है। वेस्ले के विचार जिस पुस्तक में दिए उन्होंने पुस्तक का नाम क्या था? मेथड्स एंड टेक्निक था। आधुनिक शिक्षण विधियों का जन्म और विकास जो माना जाता है वो रूसो के प्रयासों से माना जाता है। पेस्टालॉजी एक ऐसा शिक्षा शास्त्री हुआ जिसने अपनी पूरी जिंदगी शिक्षण शास्त्र में लगा दी। उन्हीं के दो शिष्यों में जिसका एक का नाम था फ्रोबेल और एक का नाम हर्बर्ट, जिसने किंडरगार्टन और हर पंचपदी योजना का विकास किया। बात को आगे बढ़ाऊं तो शिक्षण विधि की हम बात कर रहे थे। जिस रूप में आप शिक्षण विधि देख रहे हैं वो इन सारे मनोवैज्ञानिक और इनके अलावा और भी जो शिक्षा शास्त्री बेचारे जिन्होंने शिक्षण के क्षेत्र में काम किया उन्हीं के परिणाम स्वरूप दिया गया है। बात कर रहा था मैं आपको जिसकी, उसका नाम है शिक्षण विधि। तो आखिर शिक्षण विधि है क्या, किस रूप में आप शिक्षण विधि को समझते हैं? आप सब जानते हैं कि जब कक्षा में एक अध्यापक काम करता है तो उस अध्यापक का वास्तविक उद्देश्य क्या होता है? वो ये चाहता है कि वो अपने छात्रों को क्या प्रदान करे? ज्ञान प्रदान करे। और ज्ञान प्रदान करके यानी ज्ञान दे करके वो अपने छात्रों का सर्वांगीण विकास करना चाहता है। उसके सामने जो भी उसका विद्यार्थी है, जो भी उसका छात्र है, वो उसका सर्वांगीण विकास करना चाहता है। क्या चाहता है वो? सर्वांगीण विकास करना चाहता है। ठीक है, इसके लिए क्या करता है वो? अपना जितना भी विषय वस्तु होती है, जितना भी छात्रों के समक्ष दिए जाने वाला अपना पाठ्य वस्तु होती है, विशेष सामग्री होती है, उसको एक व्यवस्थित क्रम में प्रस्तुत करने का प्रयास करता है। क्या करता है? व्यवस्थित क्रम से प्रस्तुत करने का प्रयास करता है, क्या ना। इसी के लिए क्या करता है वो? अपने विषय वस्तु को प्रस्तुत करने के लिए, या यूँ मान लीजिए जो अपने शिक्षण के पूर्व में उसने उद्देश्य निर्धारण किए हैं, उन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए या उद्देश्य की प्राप्ति के लिए या उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए, क्या करने के लिए? प्राप्ति के लिए, और अपने शिक्षण को सफल बनाने के लिए, दोनों ही चीज़ों के लिए कि मेरा शिक्षण कार्य सफल हो जाए इसके लिए भी, और साथ में मेरे उद्देश्य जो है मुझे प्राप्त हो जाए इसके लिए भी, वो कुछ तरीकों का प्रयोग करता है ताकि उन तरीकों के माध्यम से वो दोनों चीज़ों को क्या कर ले, प्राप्त कर ले। तरीकों का प्रयोग किया जाता है, यानी सीधी भाषा में कहूँ, अभी मैं बात कर रहा था आपको कि वो अपनी शिक्षण विधियों का सहारा लेता है। शिक्षण विधियों के प्रयोग से होता क्या है? शिक्षण विधियों का प्रयोग करने से उसका जो शिक्षण है वो सरल हो जाता है, है ना। और सरल होने के साथ साथ में वो सरस भी हो जाता है और सुबोध भी हो जाता है, है ना। तो शिक्षण कार्य सरल हो जाता है, सरल के साथ साथ सरस हो जाता है, सुबोध हो जाता है। न केवल शिक्षण कार्य ही सरल होता है, बल्कि उसके साथ बच्चों को जो होने वाला अधिगम है वो भी सरलतापूर्वक हो जाता है। तो शिक्षण और अधिगम की सरलता के लिए, सरल तरीके से बच्चों को ज्ञान हो जाए, इसके लिए कई सारी शिक्षण युक्तियों का सहारा लेता है। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास, एक नए अंदाज में, एक नए विषय वस्तु के साथ, एक नए तरीके के साथ। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आज की क्लास आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए बहुत लाभदायक रहेगी। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, वास्तविक आपका अनुभव कैसा रहा, ये कमेंट्स बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएंगे। आपके कमेंट्स को पढ़ करके मैं जवाब दूंगा। और भी हम बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें पढ़ते रहेंगे, सीखते रहेंगे। आपके कमेंट्स से मुझे जो ऊर्जा मिलती है, यकीन मानिएगा आने वाली क्लासें और भी जोरदार होंगी, आपके लिए जो वास्तव में फायदेमंद रहेंगी। REET और CTET या कोई भी सीट परीक्षा होगी उसमें हम बहुत अच्छे अंक प्राप्त करेंगे। बने रहिएगा चैनल के साथ। जय तो संस्कृतम, जय तो भारतम।